इंडिया नामकरण के बाद विपक्षी दलों की पहली बैठक Mumbai में होने जा रही है और यह बैठक शिवसेना, कांग्रेस और शरद पवार के तरफ से आयोजित की जाएगी, जहां पे देश भर के तमाम जो विपक्ष के नेता हैं, विपक्ष के दल हैं, वो एक साथ एक बार फिर से बैठकर तीसरी बार यह तय करेंगे कि कैसे चुनाव लड़ा जाए। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि पहली बैठक पटना में हुई थी और उस बैठक में पंद्रह दल के नेता शामिल हुए थे। दूसरी बैठक बेंगलुरु में हुई जिसमें छब्बीस दल के नेता, और यह तीसरी बैठक है और नामकरण के बाद पहली बैठक है और यह बैठक कई मायनों में खास बताया जा रहा है, क्योंकि इस बैठक में जो फैसले ले जाएंगे वो क्योंकि इस बैठक में जो फैसले लिए जाएंगे उसका इंतजार हर किसी को है। हर व्यक्ति जानना चाहता है कि जो इंडिया बना है जिसमें इतने सारे दल हैं, बड़े दल हैं, वो कैसे आपस में मिलकर चुनाव लड़ेंगे, कॉम्प्रोमाइज कौन किसके साथ करेगा, नेता कौन होगा। इन तमाम सवालों का जवाब Mumbai की पच्चीस और छब्बीस तारीख की बैठक से क्लियर हो जाएगी। लेकिन आपको बता दें कि दरअसल लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में BJP को घेरने के लिए विपक्षी पार्टियों ने गुलबंदी होकर नया गठबंधन बनाया जिसका नाम I N D I A रखा गया है, यानी कि इंडिया रखा गया। विपक्षी एकता की तीसरी बैठक की तारीख मुकर्रर हो गई है। अब Mumbai में होने वाली बैठक के लिए विपक्षी नेता पच्चीस और छब्बीस अगस्त की तारीख तय कर दी है। इंडिया नामकरण के बाद विपक्षी दलों की पहली बैठक होगी और इस बैठक में विभिन्न दलों के बीच चर्चा होगी कि कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन किया जाए। हालांकि पिछली बैठक में आपने सुना कि साफ तौर पर कहा गया कि कमेटी का गठन किया जाएगा और वो कमेटी अलग-अलग दलों के नेताओं के पास जाकर बातचीत करेगी, जिसमें आपसी समन्वय और सीट बंटवारा समेत तमाम गठबंधन के मुद्दे पर जो है वो बातचीत होगी और तब जाके फैसला लिया जाएगा। और Mumbai की बैठक में सीट के समीकरण को लेकर भी फैसला हो सकता है कि कौन से दल कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। हालांकि कहा जा रहा था कि दूसरी बैठक जब बेंगलुरु में हुई तो वहीं पे सीटों का समीकरण तय होगा, लेकिन नहीं, वो सेकेंड राउंड की बैठक थी और उस बैठक में नाम तय कर दिया गया कि जो गठबंधन हम लोग बना रहे हैं उसका नाम क्या होगा। नाम इंडिया रखा गया और अब इस इंडिया के बैनर तले पहली बैठक Mumbai में और उस बैठक में सीट के समीकरण भी तय हो सकते हैं कि कौन से दल कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, कौन किसके साथ कॉम्प्रोमाइज करेगा, कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन किया जाएगा, राष्ट्रीय संयोजक कौन होंगे, उस नाम पर भी चर्चा और ऐलान हो सकता है। क्योंकि तीसरी बैठक है और तीसरी कोई छोटी मोटी बैठक नहीं है। और कहा जा रहा है कि पहले राउंड, सेकेंड राउंड, जैसे जैसे संख्या बल बढ़े तीसरे राउंड में यह संख्या और ज्यादा बढ़ सकती है, यानी कि और भी कई दल जो है महाराष्ट्र के इस बैठक में शामिल हो सकते हैं। तो इंडिया की बैठक से भारतीय जनता पार्टी असहज हो गई है। भारतीय जनता पार्टी भी लगातार बैठक कर रही है। एनडीए की बैठक आपने देखा जब अठारह तारीख को बैठक हुई, जब जैसे ही देखा गया कि भाई इंडिया जो गठबंधन विपक्षी दलों का हो रहा, उसमें तमाम जो बड़े दल है वो जुड़ रहे हैं, जिनके पास बड़ा जनाधार है, जो जिसे जिसे लोग जानते हैं राष्ट्रीय स्तर पर, तमाम नेताओं को एकजुट देखते नरेंद्र मोदी ने भी आनन फानन में एनडीए की बैठक बुलाई और उस बैठक में भारतीय जनता पार्टी के अलावा कोई बड़ा दल नहीं दिखा। बिहार की राजनीति को छोड़ दिया है चिराग पासवान, जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा, तो बाकी स्टेट में भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी या तो वही है जिनका राजनीति में कोई मजबूत जनाधार नहीं है, या तो फिर वो अपनी राजनीतिक पनाह खोज रहे हैं और वो पनाह विपक्षी दलों के पास नहीं मिल रहा, तो वो एनडीए में जाकर किसी तरह से वो अपना चुनाव लड़ना चाहते हैं, यानी कि अपनी महत्वाकांक्षा जो चर्चाएं हैं। और इस बीच इंडिया की तीसरी बैठक, बड़ी बैठक, और इस बैठक में कई सवालों के जवाब जो है वो आपको मिल जाएंगे, चाहे वो सीट शेयरिंग को लेकर हो, आपसी समन्वय कैसे बनेगा इसको लेकर एक कमेटी गठन किया जाएगा, नेता कौन होगा, संभवतः राष्ट्रीय संयोजक किसे बनाया जाएगा, तमाम बातों की चर्चा होगी। और चर्चा के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको एक एक करके तमाम सवालों के जवाब भी दिए जाएंगे। बहरहाल आप क्या सोचते हैं इंडिया और एनडीए गठबंधन को लेकर, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में जरूर रखें। अगर आप मेरे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।